तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं assistant menu के बारे में, जो कि Samsung के मोबाइल में या बोल सकते हैं Samsung के सभी मोबाइल में आपको एक फीचर मिलता है जिसका नाम है assistant menu. दोस्तों उसके बारे में आपको कुछ लोगों को पता भी होगा और बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा। दोस्तों assistant menu एक तरह का मेन्यू होता है जिसको आप कहीं भी उसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये assistant menu होता है, बट मैं आपको आज मैं बताने वाला हूँ assistant menu के अंदर एक हिडन फीचर होता है, उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। उसका नाम है कंटेक्चुअल मेन्यू। दोस्तों ये फीचर होता क्या है या बोल सकते हैं ये हिडन फीचर होता क्या है, कैसे आप इसको assistant menu में यूज़ कर पाएंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहले आपको assistant menu को ऑन करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी का, आपको दिख रहा होगा, आपको एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा इंटरेक्शन एंड डिसएक्सट्रिटी का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। एडवांस सेटिंग के ऊपर आपको उस पर जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा एडवांस मेन्यू का, आपको दिख रहा होगा, आपको इसको कर लेना है ऑन। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे आप नीचे की तरफ देखेंगे आपको एक आइकन मिल जाएगा, आप इसको कहीं भी मूव कर सकते हैं और आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलने वाले हैं, आपको दिख रहा होगा प्री डिफाइंड आपको इतने ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको रिसेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, रिसेंट ऐप खुल जाएंगे यहाँ से अगर आप खोलेंगे। उसके बाद आपको होम मेन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, होम पे जाना हो तो होम पे जा सकते हैं। यहाँ पर आपको बैक की का भी ऑप्शन मिल जाएगा, साथ में स्क्रीन ऑफ का, वॉल्यूम का, स्क्रीनशॉट का एंड कर्सर, ये मतलब बहुत सारे आपको ऑप्शन यहाँ पर मिलने वाले हैं। ये तो बहुत सारे लोगों को पता ही होता है कि इसमें इसके आपको assistant menu का यूज़ कर सकते हैं, बट आपको मैं बताने वाला हूँ जो कि मैंने बताया आपको हिडन फीचर के बारे में इसके अंदर के लिए। तो इसके लिए अंदर वापस आपको वापस जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद वापस आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी में, वापस आपको जाना है यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी में। एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको वापस जाना है यहाँ पर इंटरेक्शन एंड डिक्शनरी में और assistant menu के अंदर आपको क्लिक करना है। असिस्ट मेन्यू के अंदर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको, select app to show contextual menu with, मतलब कॉन्टेक्चुअल मेन्यू इनके मतलब ये जो ऐप्स दी गई हैं इन ऐप्स में अगर आप जाओगे उसके बाद आपको assistant menu में अलग से आपको फीचर दिखाई देंगे। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर अभी आपको नॉर्मल जो फीचर्स दिख रहे हैं बस वही दिख रहे हैं, बट अगर आप इसके अलावा भी कहीं जाओगे इसको ऑन करके तो आपको वहाँ पर अलग से और ऑप्शन मिलने वाले हैं। कैसे आपको करना क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, आपको सबको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको सबको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद लाइक मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे जो ऐप्स लिखी गई है, सबसे पहले आपको ले जाता हूँ कैमरे में। तो मैं आपको दोनों के यूज़ बताता हूँ। पहले अगर मैं इसको बंद करके अगर आप कैमरा ऐप में जाएंगे, कैमरा ऐप को खोलेंगे यहाँ पर और उसके बाद आप यहाँ पर इसमें जाएंगे assistant menu में, तो आपको कुछ अलग से नहीं मिल रहे हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो आपको ऑप्शन मिलते हैं वही मिल रहे हैं आपको, होम, रिसेंट और बैक और नोटिफिकेशन, मतलब यही जो आपको फीचर्स मिलते हैं वही मिल रहा है। बट अगर आप यहाँ पर आएंगे assistant menu में और यहाँ पर इसको अलाउ कर देंगे तो दोस्तों उस सेटिंग को ऑन करने का जब आप अपनी कैमरा ऐप में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ पर स्विच कैमरे का आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको स्विच कैमरे का ऑप्शन दिख रहा होगा और बगल में गैलरी का ऑप्शन आपको, अगर आपको स्विच कैमरा करना हो तो आप डायरेक्टली यहाँ से स्विच कैमरा भी कर सकते हैं। तो दोस्तों स्विच कैमरे के साथ अगर आप यहाँ पर देखेंगे आपको गैलरी का ऑप्शन भी मिल रहा होगा। जैसे ही आप यहाँ गैलरी में क्लिक करेंगे तो आपकी यहाँ पर गैलरी भी खुल जाएगी, डायरेक्ट जो भी फोटो होगी आप सीधा यहाँ पर एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर, इसको कहते हैं कॉन्टेक्चुअल मेन्यू। ये हो गया आपको यहाँ पर यहाँ पर कैमरे में दिख रहा है। और वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको और भी ऐप्स दी गई होंगी। आप जाएंगे वापस सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद आपको वापस जाना होगा यहाँ पर इंटरेक्शन वाले ऑप्शन पे और वहाँ पर एसेसिबिलिटी पे जाएंगे आप। एसेसिबिलिटी में, इंटरेक्शन में और assistant menu में जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखेंगे और भी ऐप्स दी हुई हैं लाइक कॉन्टैक्ट, मैसेज। तो मैं आपको वापस यहाँ पर देखेंगे, मैं जैसे कॉन्टैक्ट में आ गया हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक अलग से ऑप्शन दिया जाएगा। इसको बंद कर देना सेटिंग को खोलने के बाद। तो वापस आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ देखेंगे आपको यहाँ पर अलग से ऑप्शन दिया गया है रिसेंट्स, कॉन्टैक्ट्स और ऐड कॉन्टैक्ट करने का आपको दिख रहा होगा। आप डायरेक्ट यहाँ से रिसेंट्स पे जा सकते हैं, कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं और ऐड टू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आप वापस अपने मोबाइल के मैसेज में जाएंगे, मैसेज में देखेंगे तो आपको यहाँ पर भी अलग से मेन्यू दिख रहे होंगे, लाइक कंपोज करने का, डिलीट करने का, सर्च करने का ऑप्शन दिख रहा होगा। और वहाँ पर अगर आप यहाँ पर एक्सप्लोरर में जाएंगे, क्या बोलते हैं, Samsung के इंटरनेट एक्सप्लोरर पे जाएंगे तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अलग ऑप्शन मिल रहा होगा, एंटर वेब एड्रेस, टैप और न्यू टैप। एंड एड्रेस करेंगे तो आप डायरेक्ट वहाँ पर कर्सर आपको ऊपर चले आएगा और कीबोर्ड खुल जाएगा। और यहाँ पर अगर आप टैब जाएंगे, जितनी भी आपकी टैब्स खुली होंगी सब सिक्स जाएंगी। और यहाँ पर अगर आप बैक करेंगे तो यहाँ से बैक भी हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अलग मेन्यू पे, मतलब कि अलग आपकी जो भी ऐप्स होंगी उसके हिसाब से अगर आपको मेन्यू दिखता है तो उसको कहते हैं कॉन्टेक्चुअल मेन्यू, या बोल सकते हैं कॉन्टेक्चुअल के हिडन फीचर बोल सकते हैं Samsung की तरफ से कि आपको assistant menu के अंदर भी आपको हिडन फीचर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं इसको Samsung में सेटिंग में अगर आप देखेंगे, मैं सेटिंग पे आ चुका हूँ। सेटिंग पे आने के बाद मैं यहाँ पर देखता हूँ तो यहाँ पर भी अगर इसको मैं बंद करूँगा तो ही दिखेगा। जैसे ये बंद कर दिया मैंने, अब मैं वापस सेटिंग पे जा रहा हूँ। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको भी यहाँ पर पहले दो लाइन दिखती थी, अब आपको तीन तीन दिखेंगी और यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन अलग से दिख जाएगा और डायरेक्ट आप यहाँ से ऐप भी सर्च कर पाएंगे। मतलब जितनी भी ऐप्स, हो सकता है कि जो मेरे पास ऐप सपोर्ट कर रही कम हो, आपके पास जितनी अलग से ऐप्स हों, कुछ ऐप अलग भी दिख रही हों, तो आप ये वहाँ पर यूज़ करके देखेंगे इस ऑप्शन को तो आपको वहाँ पर डेफिनेटली फ़र्क पता चल जाएगा पहले क्या था और दूसरा क्या था। बट एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप इस ऑप्शन को ऑन करें तो उसके बाद बैक से सेटिंग्स की जो आपकी विंडो टैब खुली होगी पीछे उसको बंद कर दें, उसके बाद ही आप यूज़ करें तो आपको वहाँ पर उसका ऑप्शन वर्क करता हुआ मिलेगा। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड, आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना हो, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।